आज मैं आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट हलवे की रेसिपी लेकर आई हूँ। हम बनाएंगे आधा cup सूजी से एक किलो के लगभग हलवा। ये हलवा इतना टेस्टी, रस भरा, रसीला, मुंह में घुल जाने वाला दानेदार हलवा बनकर तैयार होगा। बनाने में बहुत ही आसान, खाने में बहुत ही टेस्टी और रस भरा हलवा बनेगा। हेलो फ्रेंड्स, हम हमारे Best Kitchen Recipes में आपका स्वागत करते हैं। चलिए अब हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। आधा cup सूजी ली है मैंने और इसी के लिए लिया है आधा cup घी। घी हमें आधा cup पिघला कर लेना है, जमा हुआ घी बिल्कुल नहीं लेना है। ये देखिए घी मैंने कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम डालेंगे इसके अंदर आधा cup सूजी। आपके घर में जो भी कटोरी या cup हो उससे आप मेजरमेंट कर ले, लेकिन एक ही cup जो भी है उसी से आपको सारे हलवे का अंदाज करना है। घी गर्म हो चुका था, अब मैंने डाला है इसके अंदर सूजी। सूजी डाल दिए और अब सूजी को हम अच्छे से चलाएंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम करना है, मीडियम फ्लेम पर ही हमें सूजी को भुनना है। और ये देखिए सूजी भुन रही है, तब तक हम पानी ले लेते हैं। पानी को अब हमें अच्छे से गर्म करना है। ये देखिए जिस cup से मैंने सूजी नापी थी उसी cup से मैं तीन बार पानी डालूँ, यानी आधा आधा cup पानी डालें। एक बार और बोल रही हूँ कि आप अपने घर का कोई भी कटोरी या cup सेट कर ले, उसी से सारा अंदाज करना है। तीन बार मैंने आधा आधा cup पानी डाल दिया है। अब कुछ डाल रही हूँ Kesar के धागे, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो इसके बिना भी बना सकते हैं। और पानी उबल रहा है तब तक हम सूजी को देख लेते हैं। सूजी को अभी हमें और भुनना है। अब सूजी के साथ ही हम डालेंगे इसके अंदर Dry fruit. Dry fruit आप जो भी पसंद करते हो आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने डाले कुछ चार पांच काजू, चार पांच बादाम और थोड़ी सी पिस्ता की कतरन। Dry fruit को भी हम सूजी के साथ ही भून लेंगे। ये बहुत ही अच्छे से भुनकर तैयार हो जाएंगे। और जब सूजी भुनती है तो इतनी अच्छी से खुशबू आती है। और ये देखिए पानी भी अच्छे से उबल चुका है। अब हम सूजी को चेक कर लेते हैं। सूजी में भी हल्का ब्राउन कलर आ गया है। लगभग हमारी सूजी भुनकर तैयार हो गई है। और ये देख सकते हैं कि सूजी अब पूरी तरह से भून चुकी। अब हम इसके अंदर डालेंगे पानी। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें और थोड़ा ध्यान से पानी डालें। ये थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालें, नहीं तो छींटे उड़ने का डर रहता है। और जैसे ही सूजी में पानी जाएगा सूजी सारा पानी सोख लेगी। लेकिन ये ध्यान रहे कि सूजी में जब भी पानी डालें गर्म ही डालें, ठंडा पानी नहीं डालें। अगर दूध डालें तो थोड़ा आधा cup और बढ़ा सकते हैं। अब सूजी ने पानी सोख लिया है। अब मैं इसे एक मिनट के लिए कवर कर कर रख दूंगी। एक मिनट हो चुका है और ये देखिए कि पानी पूरी तरह से सूख चुका है। और मैं इसे एक बार और अच्छे से चला दूंगी, क्योंकि अभी हमने शक्कर नहीं डाली। शक्कर तभी डालेंगे जब इसका पूरी तरह से पानी सूख जाएगा, नहीं तो शक्कर चाशनी छोड़ देगी और चिपचिपा हलवा बनेगा। और ये देखिए कि अब सूजी ने बिल्कुल पूरी तरह से पानी सूख चुका है। और अब हम डालेंगे आधा cup शक्कर, आधा cup सूजी, आधा cup शक्कर, आधा cup घी।
पानी डेढ़ कप और बढ़िया से फ्लेवर के लिए डाली है मैंने आधा चम्मच कुटी हुई इलायची का पाउडर। इससे बहुत ही बढ़िया हलवे में टेस्ट आएगा, जैसा कि हलवाई लोग बनाते हैं ना, उसी तरह का टेस्ट हलवे में आएगा। और ये देखिए शक्कर पिघल चुकी है। अभी आपको हलवा बिल्कुल पतला लग रहा होगा, लेकिन ऐसा नहीं बनेगा, हलवा बिल्कुल परफेक्ट हलवा बनकर तैयार होगा। ये देखिए शक्कर ने भी सारा पानी हलवे में सूजी में रस बस गई है और मैंने इसे कवर कर कर एक मिनट के लिए रख दिया था। और ये देख सकते हैं ना कितना रसीला रस भरा और कितना बढ़िया ज़बरदस्त हलवा बना है। इसे मैं एक दो बार अच्छे से मिक्स करूँगी और ज़बरदस्त हलवा बनकर हमारा तैयार हो गया है ना। आसान सी कमाल की रेसिपी, इसे बनाना बहुत ही आसान और ज़बरदस्त सूजी का दानेदार हलवा हलवा स्टाइल बनकर तैयार हुआ है। चलिए हलवा बनकर तैयार है, अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए ज़बरदस्त दानेदार रसीला हलवा बन गया है और हम इसे सर्व करें। आधा कप सूजी में कुछ ही चीज़ें डाली थी और ये एक किलो हलवा बनकर तैयार हुआ है ना परफेक्ट। ये एक प्लेट में मैंने मेरी डिश में इतना हलवा नहीं आया था, इसलिए मैंने इसे एक हलवे को एक बाउल में और भर लिया है। लगभग ये वज़न में एक किलो हलवा है, बहुत ही टेस्टी ज़बरदस्त रसीला रस भरा हलवा स्टाइल हलवा बनकर तैयार है। तो इस तरह से आप हलवे को एक बार ज़रूर बनाएं और अपनी फैमिली के साथ जब भी कोई त्यौहार हो तो अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। अगर आपको बनाने पर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है, मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि मेरी मज़ेदार से आने वाली रेसिपी आपको मिलती रहे। फिर मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।